छतरपुर के एसपी कार्यालय में एक बार फिर फूलचंद्र कुशवाहा अपनी शिकायत लेकर पहुँचे, जहाँ पर उन्होंने एसपी अगम जैन से मुलाकात करते हुए अपनी पीड़ा सुनाई। ये वही फूलचंद्र कुशवाहा हैं जिनकी पत्नी के पाँच पति हैं और इसका मुद्दा पिछले दिनों मीडिया की सुर्खियाँ बना हुआ था। जब फूलचंद्र कुशवाहा ने एसपी ऑफिस में जनसुनवाई में शिकायती आवेदन देते हुए अपनी पत्नी विनीता ब्रजेश उर्फ सलमान के खिलाफ महिला थाने में धारा 419 और 420 का मुकदमा कायम कराया था, जिसके बाद पत्नी विनीता ने अपने पति फूलचंद्र कुशवाहा के खिलाफ साजिश करते हुए सिटी कोतवाली में झूठा मुकदमा दर्ज कराते हुए बीएसएमएस की धारा तीन सौ इक्यावन, तीन सौ आठ दो के तहत FIR दर्ज कराई, जिसके अवैध संबंध वसूली की मांग या रंगदारी करने और धमकाने के आरोप और पत्नी का कोई वीडियो वायरल करने की धमकी दी, जिसे लेकर आज फूलचंद्र एसपी कार्यालय में गुहार लगाने पहुँचा। फूलचंद्र ने अपनी पत्नी विनीता उर्फ सलमा के विरुद्ध पहले से ही एसपी और डीआईजी कार्यालय में आवेदन दे रखे थे कि वह उसके खिलाफ कोई भी झूठा मुकदमा करा सकती है और इसके साथ-साथ उसका पुरुष मित्र सलमान खान दे रहा है। हालाँकि फूलचंद्र का कहना है कि छतरपुर एसपी अगम जैन ने आश्वासन दिया है कि निश्चित तौर पर इस मामले की सही जांच कराई जाएगी और जो भी गलत होगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। इस तरीके के आश्वासन से फूलचंद्र को कुछ आस तो बनी है, लेकिन उसका कहना है कि अगर ऐसे ही मेरी पत्नी मुझे प्रताड़ित करती रही तो एक दिन मैं आत्महत्या कर लूँगा। इस दौरान फूलचंद्र कुशवाहा ने मीडिया से बात करते हुए क्या कहा, यह सुन लीजिए।
मैं सर एसपी सर के यहाँ आया था।
क्या परेशानी
किस विषय को लेकर?
अ, मेरी पत्नी है उसने पहले से ही चार चार पाँच पाँच शादियाँ कर रखी थी तो मैंने उसके खिलाफ में आवेदन दिया था एसपी सर को बहुत दो तीन महीने पहले तो उस पर FIR भी हो चुकी है फोर ट्वेंटी की। इसके बाद जब से उसके ऊपर F R F I R हुई है जब से मुझे परेशान कर रही है। अभी हाल ही में उसने उन्नीस तारीख को मेरी एक फर्जी FIR कर दी। उसकी शिकायत करने में साहब के यहाँ आया था तो साहब ने आश्वासन दिया है कि जाँच करेंगे केस में टोटल फर्जी मुकदमा है। और ऐसा ही मुकदमा उसने कुछ दिन पहले तीन महीने पहले परवेज खान पर भी लगवाया था। अब उससे भी कुछ पैसे की लेन देन करके उसके बयान बदल दिए हैं और वो बरी हो गया उस केस में। उसने राजीनामा कर लिया है।
आप क्या चाहते हैं?
मैं चाहता हूँ कि मेरे केस में उसने फर्जी मुकदमा लगाया है उसकी निष्पक्ष जाँच कराई जाए और मुझे न्याय दिया जाए।
पूर्व में भी आप पूर्व में भी आपने शिकायत की थी पाँच पतियों वाला।
और जी। हाँ वही वाली है मैंने इसके पाँच पाँच पति हैं पहले वही मैंने सर को बहुत पहले शिकायत कर दी तीन महीने पहले। तो उसके ऊपर उसी के आधार पर फोर ट्वेंटी का मुकदमा हुआ था। अब ऐसे मैं बहुत परेशान हो चुका हूँ भाई साहब।
निराकरण
अब अगर मैं मेरे खिलाफ ऐसे ही FIR करती रही धमकी देती है मुझसे पैसा ही मांगती है तो मैं मेरे पास कुछ नहीं बचेगा मैं क्या करूँगा? इससे अच्छा तो मैं आत्महत्या कर लूँगा मैं। बहुत परेशान कर रही है और धमकी दे रही है तुम्हें कई लोगों से मेरे पास ऐसा संबंध है मुस्लिम लोगों से तो मैं जान से मरवा दूँगी। तो मेरे पास एक ही ऑप्शन है कि मैं अगर मेरे पास सुनवाई नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूँगा सर।
कौन धमकी देता है आपको?
नहीं सलमान है देवी रोड का सलमान नाम का लड़का है और एक शायद है।
हाँ दोनों सटोरी है सलमान, मैंने पहले ही बताया था। अभी तक उसके आने तक संबंध उससे अभी भी है, वही करवा रहा है सब मिलजुल के उससे। अभी झूठी FIR करवा दी बिल्कुल मेरी। मेरी उस दिन कोर्ट पे पेशी थी, इसने मौका का फ़ायदा उठा के मेरी FIR करवा दी। अब मुझे जान से मरवाने की कोशिश कर रहे हैं।
तो आप लोगों ने फूलचंद्र कुशवाहा का सुना, जिसकी पत्नी के पांच पति हैं और यह प्रताड़ित होकर एसपी कार्यालय पहुंचा। इसे जब पता चला तेरह साल बाद जब उसकी पत्नी से उसका विवाह शुरू हुआ। उसके पहले उसे ये भी नहीं था पता कि उसकी पत्नी के पांच पति हैं, लेकिन जब विवाद की कहानी धीरे धीरे बढ़ने लगी तो फूलचंद्र को यह सुराग लगने लगे कि उसकी पत्नी के पहले से ही पांच पति थे। ये इस बात का खुलासा फूलचंद्र ने पिछले दिनों मीडिया के कैमरे पर किया था। इस तरीके से अब फूलचंद्र अपनी पत्नी से प्रताड़ित हो चुका है, जिसको लेकर लगातार शिकायती आवेदन दे रहा है और उसके खिलाफ झूठे मुकदमे भी दर्ज किए जा रहे हैं। तमाम चीज़ों को लेकर अब फूलचंद्र न्याय की गुहार लगाने एसपी कार्यालय एक बार फिर पहुंचा है। अब देखना होगा कि इस मामले को लेकर पुलिस किस तरीके की कार्यवाही करती है। और यहाँ पे आप लोगों से कमेंट बॉक्स पर हम ये राय लेना चाहते हैं कि इस तरीके से एक महिला पांच पति बनाती है तो ये क्या ठीक है? इसके साथ ही सभी पतियों को एक एक करके ऐसे मामलों में फंसा देती है, जिसके बाद उनसे उसे छुटकारा मिल जाता है। कमेंट बॉक्स पर अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। इसके साथ ही हर अपडेट, हर जानकारी जानने के लिए इसी तरीके से देखते रहें वरदान एक्सप्रेस।